In this video we will learn super keyword in Java. Super keyword क्यों यूज़ होता है और उसका क्या एडवांटेजेस है वो हम लोग देखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. तो यहाँ पे डेफिनेशन लिखी है मैंने कि super keyword in Java is a reference variable. ये क्या होता है? रेफरेंस वेरिएबल होता है which is use to refer immediate parent class object. क्या रेफरेंस करने के लिए यूज होता है? इमीडिएट पेरेंट क्लास ऑब्जेक्ट, जो इससे पहले पेरेंट क्लास ऑब्जेक्ट क्रिएट किए गए हैं उसको हम लोग रेफर करने के लिए यूज करते हैं super keyword. There are three main usage of super keyword. The first is super can be used to refer immediate parent class instance variable. Second, super can be used to invoke immediate parent class method. Super can be used to invoke immediate parent class constructor. तो अगर आप यहाँ पे देखोगे तो ये समझ में आएगा कि हम लोग इनहेरिटेंस में ही यूज करते हैं super keyword, है ना। ये देखो, तो हर एक का मैं एक एक एग्जांपल बताऊंगी। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे super keyword can be use to refer immediate parent class instance variable. अभी देखो हम लोगों ने यहाँ पे एक क्लास क्रिएट किया है, उसमें एक वेरिएबल डिक्लेयर किया है जिसको हम लोगों ने वैल्यू असाइन की है वाइट, ठीक है। तो ये ध्यान दो, ये क्लास हम लोगों का क्रिएट हो गया। नेक्स्ट हम लोगों ने क्या किया है, सब क्लास क्रिएट किया है। आ, ये इनहेरिटेंस फीचर हो गया। तो S one is my super class and D is sub class. तो अब इसमें हम लोगों ने वेरिएबल डिक्लेयर किया है कलर नेम का, जो कि एस वन में भी था, है ना। एस वन में भी हम लोगों ने कलर नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया और डी में भी कलर नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया और उसको इनिशियलाइज किया है ब्लैक। तो अब आपको याद होगा कि इनहेरिटेंस में मैंने क्या बताया था कि जब भी superclass से हम लोग इनहेरिट करते हैं और हम लोग न्यू क्लास क्रिएट करते हैं, जैसे ये यहाँ पे क्लास क्रिएट किया है डी, तो superclass और सब क्लास दोनों के मेथड सब क्लास क्या कर सकता है, एक्सेस कर सकता है। It means D have two variable named colour, एक तो उसका खुद का भी और जो एस वन का इनहेरिट किया है वो। ओके, तो अब जब यहाँ पे देखो ये प्रिंट कलर एक मेथड क्रिएट किया है डी में, उसमें जब हम लोग सिर्फ लिखेंगे कलर, ओके, जब मैं सिर्फ लिखती हूँ कलर मतलब वेरिएबल का नाम लिखती हूँ, तो ये क्या होगा, मुझे क्या प्रिंट करेगा, ब्लैक, मतलब सब क्लास का वेरिएबल का वैल्यू मुझे देगा। और अगर मैं super keyword यूज करूंगी तो क्या होगा, मैं superclass का वेरिएबल एक्सेस कर सकती हूँ। अब तुम लोगों को समझ में आ गया होगा कि क्या यूज़ है कि अगर मैं सेम नेम का वेरिएबल यूज़ करी है ना, तो अगर मैं सिर्फ लिखती हूँ वही वेरिएबल का नाम, तो क्या होगा, सब क्लास का वेरिएबल एक्सेस होगा।
और अगर मैं super keyword यूज़ करूँगी तो superclass का वेरिएबल मैं क्या कर सकती हूँ, एक्सेस कर सकती हूँ। ओके, अभी देखो यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर दिया है टेस्ट super वन, और उसमें हम लोगों ने क्या कर दिया है, डी क्या है मेरा सब क्लास है उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया और डी डॉट प्रिंट कलर, तो क्या होगा, ये जो है ब्लॉक वो क्या होगा, एग्जीक्यूट होगा। मैं इसको विजुअल कोड में एग्जीक्यूट करती हूँ, आउटपुट देखो आप लोग। इसको विजुअल कोड में मैंने लिख दिया है और इसका फाइल का नाम मैंने क्या दिया है, टेस्ट super वन। मैं हमेशा बताती हूँ कि मेन मेथड का जो क्लास रहेगा उसका ही नाम से आप क्या करते हो, फाइल का नाम देते हो। ओके, एग्जीक्यूट करती हूँ, आउटपुट देखो, सी दिस। तो ये आ गया हम लोग आउटपुट ब्लैक वाइट। तो ये कैसे आया, पहले ब्लैक कैसे आया, क्योंकि हम लोगों ने सिर्फ कलर लिखा था, तो सिर्फ कलर लिखोगे मतलब वेरिएबल का नाम लिखोगे तो क्या होगा, सब क्लास का वेरिएबल एक्सेस कर सकते हो। और super keyword के साथ लिखा मतलब क्या होगा, superclass का वेरिएबल एक्सेस कर सकते हो। सेकेंड यूसेज क्या है, super can be use to invoke immediate parent class method. अभी हम लोगों ने वेरिएबल का देखा, अब हम लोग क्या देखेंगे, मेथड का देखेंगे। तो ये देखो एस डी वन में हम लोगों ने मेथड क्या क्रिएट किया है, ईट। और एस डी थ्री जो है हम लोगों का क्या हो गया, सब क्लास है, उसमें भी एक मेथड क्या है, ईट है। तो दोनों में मेथड ईट है, तो ये क्या हो गया, ओवरराइड। आपको याद होगा जब मैंने ओवरराइड का बताया था तो ओवरराइड से हम लोग क्या कर रहे थे, मेथड ओवरराइडिंग का मतलब क्या होता है कि जब मैं superclass में भी वही मेथड नेम यूज़ करूँगी और सब क्लास में भी वही मेथड नेम यूज़ करूँगी तो क्या हो जाता है, ओवरराइड हो जाता है। लेकिन अगर आपको क्या करना है, superclass का मेथड एक्सेस करना है सब क्लास में, तो आप क्या कर सकते हो, super keyword से उसको एक्सेस कर सकते हो। ओके, तो ये हम लोगों ने लिखा ना जब super डॉट ईट, तो ये कौन सा मेथड एक्सेस होगा, ये मेथड एक्सेस होगा superclass का। एग्जीक्यूट करती हूँ, आउटपुट देखो, यहाँ पे देखो आ गया। तो ये क्या होगा, जब मैं super keyword यूज करूँगी तो उससे क्या होगा, मेरा कौन सा मेथड एक्सेस होगा, मेरा superclass का मेथड एक्सेस होगा। और अगर मैं super keyword यूज नहीं करूँगी तो जो मेथड नेम अपना superclass में भी है और सब क्लास में भी है, तो क्या होगा, कौन सा मेथड एक्सेस होगा, सब क्लास का। थर्ड यूसेज क्या है, super can be use to invoke immediate parent class constructor. तो इसका एग्जाम्पल देखते हैं हम लोग। देखो हम लोगों ने क्लास क्रिएट किया है टी, टी के नेम से, और आपको मालूम है कि constructor क्या होता है, constructor मेथड होता है जिसका नाम क्या रहता है, same as class name. Okay, तो ये constructor क्रिएट हो गया। अब जी में भी हम लोगों ने constructor क्रिएट किया है, ये देखो। तो जब मैं लिखती हूँ super तो जब मैं यहाँ पे super keyword यूज़ करती हूँ और पेरेंथेसिस देती हूँ तो उससे क्या होगा, मेरा superclass का constructor मैं कॉल कर सकती हूँ। तो जब मैं जी को यहाँ पे एग्जीक्यूट करूँगी, मतलब जी कैसे एग्जीक्यूट होगा, जी तो क्या है मेरा constructor है ना, तो constructor कैसे कॉल होता है, constructor ऑटोमेटिकली कॉल होता है जब उसका ऑब्जेक्ट क्रिएट किया जाता है क्लास का। तो जी का मैं ऑब्जेक्ट क्रिएट करूँगी तो ये कॉल हो जाएगा। जब ये कॉल होगा, इसमें आएगा कर्सर, तो क्या होगा, ये पहले कॉल होगा, तो इससे क्या होगा, ये वाला मेथड जो है एक्सेस होगा, तो क्या लिख के आएगा, क्लास टी, फिर उसके बाद क्या लिख के आएगा, क्लास जी, ये आउटपुट आएगा। मैं आपको एग्जीक्यूट करके दिखाती हूँ। ये देखो, ये देखो output, class T class G. तो constructor, superclass का constructor अगर आपको क्या करना है, कॉल करना है, एक्सेस करना है सब क्लास में, तो आप क्या करो, super keyword यूज करो, यहाँ पे पैरेंथेसिस दे दो, सेमीकॉलन, तो उससे क्या होगा, आपके superclass का जो constructor है वो आप कॉल कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो। तो ये तीन जो है मैंने आपको यूसेज बताए हैं super keyword का, और उस हर एक का मैंने एक एक एग्जाम्पल बताया है। तो अगर इसमें से कुछ डाउट हो, कुछ क्वेरी हो, तो आप चैट बॉक्स में लिख सकते हो।